ओके, तो हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं फायरबॉल। देखते हैं इसमें हम लोग को क्या क्या लगेगा। तो मैं एक बेसिक डिस्क ले रहा हूँ, मेरा जो बेस में जाएगा डिस्क, और डिस्क को मैं कर दे रहा हूँ बड़ा। ओके, तो ये मेरा बेस में रहेगा और इस डिस्क का मैं साइड्स थोड़ा बढ़ा दे रहा हूँ ताकि थोड़ा सर्कल अच्छा दिखाई दे। ग्रिड ऑफ कर देता हूँ, ये मेरा बेस रहेगा ताकि थोड़ा स्क्वायर रहता है, थोड़ा अजीब सा लगता है देखने पे। और रेंडरर में व्यू पोर्ट 2.0 में जस्ट सिर्फ एंटी अलाइजिंग फ़िलहाल ऑन कर रहा हूँ। मल्टी सैम्पल थोड़ा वो एजेस दिख रहा है, काफ़ी क्लीन, वो एजेस अच्छे दिखते हैं, काफ़ी क्लीन और अच्छे, तो काम करने में और अच्छा लगेगा मुझे। तो नेक्स्ट इस फाइल को भी मैं सेव कर लेता हूँ, सिक्स अगस्त डेमो टू, डेमो टू करके सेव करके रखता हूँ। और इसके अंदर मैं भी एक्स्ट्रा चीज़ ऐड कर रहा हूँ, Nparticles में मैं ऐड कर रहा हूँ मेरा एमिटर। अभी यहाँ पे एमिट के अंदर ये सब जो प्रॉपर्टीज़ हैं, फिर वापस से देखो लेगेसी जो ओल्ड मेथड है उसके अंदर भी है, मुझे दोनों का यूज़ होने वाला है, दोनों का अपना अलग यूज़ है, मैं दोनों दिखाने वाला हूँ आप लोगों को। तो अभी हम लोग ये करने वाले हैं क्रिएट एमिटर। अगर मुझे एक ऑब्जेक्ट के अंदर से दिखाना ना कि एक फायर बॉल है जो एक ऑब्जेक्ट के अंदर से मुझे फायर दिखाना, तो मैं ये दिखाऊंगा एमिट फ्रॉम ऑब्जेक्ट। अभी मुझे जस्ट सिर्फ एक दिखाना है कि एक फायर है बस, कोई ऑब्जेक्ट के अंदर, जैसे कि सपोज मुझे वुड के अंदर से दिखाना है या तो सन के अंदर से दिखाना, तो मैं एमिट फ्रॉम ऑब्जेक्ट बोलूँगा। लेकिन जस्ट सिर्फ फायर दिखाना है, हाँ, सिर्फ फायर के इम्पैक्ट दिखाना है क्या हुआ, तो मैं ये, ये लूँगा क्रिएट एमिटर डिफ़ॉल्ट बस। और इसमें मैं जस्ट सब कुछ रिसेट कर रहा हूँ, जो डिफ़ॉल्ट है वही ले रहा हूँ मैं। मैं यहाँ पे वॉल्यूम ले रहा हूँ, मुझे डेप्थ मतलब वॉल्यूम के अंदर बेसिकली डेंसिटी होती है, पानी में वॉल्यूम है और रेत में, मिट्टी में वॉल्यूम होता है, डेंसिटी बोलते हैं उसे, ठीक है। तो वो मुझे काफ़ी डेंस चाहिए, इसके लिए मैं वॉल्यूम ले रहा हूँ। और शेप क्यूब मज़ा नहीं आएगा, मैं स्पीयर ले रहा हूँ, तो वो सर्कल में थोड़ा फायर देखने का अच्छा लगेगा थोड़ा मुझे इसके लिए। और बस सिर्फ, सिर्फ मैंने दो तीन चेंजेस किए हैं, ज़्यादा नहीं। यहाँ पे मेरा वॉल्यूम है और डिस्टेंस कुछ नहीं, जो डिफ़ॉल्ट है वही, डायरेक्शंस एक्स एक्सिस में जा रहा है, हम लोग डायरेक्शन बाद में भी चेंज कर सकता हूँ मैं, ये सब मैं ऑप्शंस बाद में चेंज कर सकता हूँ। पार्टिकल रेट थोड़ा मुझे हाई चाहिए, क्योंकि फायर बना रहा हूँ तो डेफिनेटली मुझे अच्छा लगेगा, 500 चाहिए और मैं इसे क्रिएट कर रहा हूँ।
तो ये भी ऊपर हवे में मज़ा नहीं आ रहा है। तो एग्जैक्टली I think grid के सेंटर में है, थोड़ा उसको ऊपर उठा लेता हूँ मैं बस। और जस्ट प्ले कर रहे हैं, चेक करते हैं क्या चल रहा है। क्या हो गया, कुछ तो डॉट्स नीचे गिर रहे हैं, नहीं चलेगा। तो जब भी मैं है ना न्यूक्लियस में कुछ भी पार्टिकल क्रिएट करना चाहता हूँ तो यहाँ पे मुझे है ना Nparticles के अंदर वो मुझे कुछ चीज़ें पूछता है। वो चीज़ें क्या है, मुझे पॉइंट चाहिए, अब ये पॉइंट आ रहा है, मुझे बॉल चाहिए, मुझे क्लाउड चाहिए, या मुझे बहुत थिक क्लाउड चाहिए, या तो मुझे वाटर इफेक्ट चाहिए। तो एट प्रेजेंट है ना मुझे वो फायर इफेक्ट बनाने के लिए मुझे ना क्लाउड की ज़रूरत है, तो मैं यहाँ पे क्लाउड ले रहा हूँ मैं। और uh, मेरा ये जो एमिटर, न्यूक्लियस, ये सब मैं डिलीट कर रहा हूँ, मैं वापस से जनरेट कर रहा हूँ। तो मैं Nparticle के अंदर अभी मैं वापस से जा रहा हूँ, क्रिएट एमिटर, सब सेम रहेगा, कुछ चेंजेस नहीं है। सिर्फ मैंने यहाँ पे इंस्टेड ऑफ पॉइंट मुझे मैंने क्लाउड ले लिया। आप लोग थिक क्लाउड भी ले सकते हो, लेकिन मुझे क्लाउड चाहिए एट प्रेजेंट। और जस्ट मैं क्रिएट कर रहा हूँ, थोड़ा उसको ऊपर उठा रहा हूँ ताकि वो पार्टिकल्स नीचे के नीचे नहीं चले जाएं। और अगर मैं देखूंगा तो अभी उतना स्पीड में नहीं निकलेगा पार्टिकल, स्मूथली है ना कुछ क्लाउड्स बाहर निकलेंगे। मुझे ऐसे फायर को बाहर निकालना था, सिंपल। ओके, तो इसमें हम लोग और अभी आगे बढ़ते हैं कि फायर में मुझे, फायर बॉल में मुझे क्या-क्या चाहिए। तो अभी एक चीज़ देखोगे कि फायर कंटिन्यूसली वो बाहर निकल रहा है, निकलते ही जा रहा है, निकलते ही जा रहा है, निकलते ही जा रहा है, स्प्रेड होते जा रहा है। मुझे वैसा नहीं चाहिए। एक पर्टिकुलर टाइम के बाद में वो एंड हो जाना चाहिए फायर। फायर ऐसे नहीं होता है कि कंटिन्यूसली निकलते रहे निकलते रहे, वो एंड होते रहना चाहिए, वो सोर्स एंड हो जाता है। वो सोर्स को एंड कैसे करेंगे हम लोग, पहला वो देख लेते हैं। तो मैं एमिटर के अंदर जा रहा हूँ, ऑप्शन बॉक्स के अंदर यहाँ पे, और, um, यहाँ पे मैं आ रहा हूँ न्यूक्लियस के अंदर। प्लस हम लोग का यहाँ पे है ना ये जो पार्टिकल शेप वन है <clears throat> इसमें हम लोग देख रहे हैं कि लाइफ, पार्टिकल की लाइफ ये फॉर एवर है, कंटिन्यूसली आ ही रहा है। मुझे वैसा नहीं चाहिए, मुझे चाहिए कि वो एक पर्टिकुलर टाइम के बाद में एंड हो जाता है। तो यहाँ पे रैंडम रेंज लूँगा। तो अभी क्या होगा कि पार्टिकल एक पर्टिकुलर टाइम के बाद, जैसे कि मेरा वन और पॉइंट फाइव के बीच में वो एंड हो जाना चाहिए, तो थोड़ा और ड्रामेटिक लगेगा। कांस्टेंट में क्या होगा कि एक पर्टिकुलर टाइम के बाद में वो ख-, ख-, मतलब एंड हो जाएगा। यहाँ पे उसको दो रेंज मिलेगा, तो देखने में थोड़ा और ड्रामेटिक लगेगा, दिख रहा है ऐसा। तो फायर एक्चुअली ऐसा होता है कि वो एक पर्टिकुलर टाइम के बाद में एंड होने लगता है। तो ये मैंने अचीव कर लिया है। नेक्स्ट मुझे क्या चाहिए, फायर का डायरेक्शन है ना एक्चुअली में ऊपर की तरफ रहता है। नॉर्मली फायर ऊपर की तरफ मूव होता है, तो मैं पार्टिकल को सिलेक्ट करके यहाँ पे एक फील्ड दे रहा हूँ, एयर फील्ड।
और एयरफील्ड के अंदर यहाँ पे मैं इसका एटूनेशन ज़ीरो कर रहा हूँ। एटूनेशन ज़ीरो करने से वो मुझे विंड इफेक्ट देगा, अदरवाइज वो डिस्टेंस कैलकुलेट करेगा नज़दीक के एरिया में। मैं यहाँ पे ज़ीरो कर रहा हूँ और यहाँ पे मैं इसे थोड़ा बढ़ा दे रहा हूँ, टेन कर रहा हूँ जस्ट क्रिएट में। तो अभी क्या होगा कि मेरा फायर एक्चुअली बहुत हो सकता है कि हैवीली ऊपर ऐसा जाए, बहुत एंड तक ऐसे, तो इतना मुझे नहीं चाहिए, तो मैं थोड़ा इसका स्ट्रेंथ और कम कर देता हूँ, थोड़ा फाइव रखता हूँ, तो थोड़ा स्लोली वो मूव होगा और इस पर्टिकुलर एरिया में एंड हो जाएगा। लेकिन ये काफ़ी अच्छा है, इतने अच्छे से फायर मूव नहीं होता। फायर में थोड़ा हम लोगों को ड्रामेटिज्म दिखता है कि एक पर्टिकुलर रेंज में नहीं होता, फायर मूव होते रहता है, चेंजेस होते रहते हैं कंटिन्यूसली। वो चेंजेस को हम लोग बोलते हैं टर्बुलेंस, काफ़ी टर्बुलेंस है उसके अंदर। तो वो चेंजेस कैसे होगा, तो मैं वही सेम चेंजेस के लिए, टर्बुलेंस के लिए मैं क्या करूँगा, टर्बुलेंस फील्ड अप्लाई करूँगा। सेम याद रखो, एडुनेशन जीरो, मैग्नीट्यूड ट्वेंटी क्रिएट कर लिया मैंने। थोड़ा उसमें ड्रामेटिज्म ऐड हो जाएगा, थोड़ा वेरिएशन चाहिए था मुझे। ओके फाइन। अभी क्या हो रहा है कि सारे बॉल्स है ना एक जैसे हैं, ग्रेजुअली वो बॉल्स है ना ऊपर के ऐसे छोटे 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 हो जाने चाहिए एंड में, तो मज़ा आएगा। सब पार्टिकल्स इक्वली नहीं चाहिए मुझे, तो मैं क्या करूँगा, मैं अभी पार्टिकल्स के अंदर जा रहा हूँ और um, मेरा जो पार्टिकल शेप के अंदर अगर मैं हूँ, थोड़ा सा अगर मैं नीचे आऊँ उसके अंदर, मेरे यहाँ पे लाइफ स्पैन है और नेक्स्ट मैं देखूँगा मेरे यहाँ पे पार्टिकल साइज़ है। तो साइज़ आपको जितना बढ़ाना है आप लोग बढ़ा लो, जैसे कि मैंने पॉइंट टू है, मैं मैं पॉइंट फाइव बोलता हूँ, मेरा और डेंस हो गया। मैं प्ले कर रहा हूँ, ये देखो, ठीक है। लेकिन एंड में मैंने बोला था ना कि वो एंड में ऐसा छोटे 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 से डॉट्स आ जाने चाहिए, ऐसे थोड़े से ऐसे, थोड़ा और अच्छा लगेगा। ये देखो मैं प्ले कर रहा हूँ, एंड में ऐसे छोटे छोटे पार्टिकल्स के एंड हो जाने चाहिए। अभी तक मैंने कलर पे नहीं आया हूँ, मैं अभी सिर्फ डायनामिक प्रॉपर्टीज़ और इस सब पे हूँ। थोड़ा ग्रेजुअली मैं अभी नीचे जाऊँगा तो मुझे शेडिंग मिलेगा, तो मैं उसमें आता हूँ शेडिंग्स में। तो आप लोग को यहाँ पे कहीं पे शेडिंग्स दिख रहा है, यहाँ पे लिखा हुआ शेडिंग्स। शेडिंग मुझे हेल्प करेगा मेरा कलर के लिए। यहाँ पे मैं ओपेसिटी कम कर सकता हूँ, ओपेसिटी को भी मैं स्केल कर सकता हूँ कि ग्रेजुअली वो ऐसे एंड हो रहा है तो धीरे धीरे वो ऐसा ये एंड हो सकता है। बट थोड़ा मुझे चाहिए, थोड़ा दिखाना है, थोड़ा डेंस, ज़्यादा नहीं करता हूँ। नीचे मैं यहाँ पे कलर में आ चुका हूँ। तो ये एज के हिसाब से सर टाइम जाएगा, धीरे धीरे कलर चेंज होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे चाहिए फायर का थोड़ा सा रेडिश, रेड कलर ले रहा हूँ मैं फायर के लिए। फायर में और कौन से कलर होते हैं, ऑरेंजेस, ऑरेंज हम लोग का ऑलरेडी है, गुड। फायर में हो सकता है मेरा ग्रे, डार्क ग्रे।
और थोड़ा और लाइट ग्रे, या तो मैं पूरा फुल ब्लैक ले लेता हूँ तो एंड में वो थोड़ा सा और स्मोकी बन के उड़ जाएगा ऐसे। यहाँ पे आप एज के साथ में प्ले कर सकते हो, या तो इसको इसी को चेंज कर सकते हो ऐसे, इसको ऐसे चेंज कर सकते हो, लास्ट में ऐसा स्मोक में कन्वर्ट हो जा रहा है वो। और ब्लैक मज़ा नहीं आ रहा है, हटा दे रहा हूँ। I think थोड़ा सा डार्क होना चाहिए, इतना ब्लैक की ज़रूरत नहीं, थोड़ा सा मैं ना हल्का सा खाली इसको ये कर रहा हूँ बस। और अभी मैं इसको प्ले करके चेक करूँ।
सर लैग हो रहा है आपका स्क्रीन।
ऋतिकेश, अच्छा लैग, लैग हो रहा है। और भी किसी को इशू हो रहा है कि मेरा स्क्रीन लैग हो रहा है?
हाँ सर हो रहा है।
Yes sir.
Lag हो रहा है कि नहीं हो रहा है? लैग हो रहा है या नहीं हो रहा है बाकी लोग को?
Yes sir.
Lag हो रहा है क्या? ये मतलब हो रहा है लैग?
हो रहा है sir.
Yes sir, lag हो रहा है।
ओके ओके ओके, ठीक है, तो इशू नहीं है। यहाँ पे ये सेशन होने के बाद में है ना, मैं इसे ऑनलाइन अपलोड कर दूंगा। ओके, तो ऑनलाइन अपलोड कर दूंगा, तभी एक बार आपस से इसको एक बार चेक कर लेना आप लोग उसको। ओके,
Yes sir.
आ, सब लोग अपना ये म्यूट कर लो। हाँ अभी
प्रेम माइक म्यूट कर।
वेरी गुड। तो अगर मैं अभी प्ले करूँ इसको तो कुछ ऐसा फायरी इफेक्ट दिख रहा है मुझे यहाँ पे ऐसे। और बेसिक सा हम लोग ने जनरेट किया है, इसमें मुझे थोड़ा और रैंडमनेस चाहिए, थोड़ा मैं रैंडमनेस, थोड़ा सा इनपुट, ये थोड़ा सा चेक कर सकते हैं कितना चाहिए क्या चाहिए, थोड़ा रैंडम वैल्यू चेंजेस करके देख सकते हो। थोड़ा इसको नीचे रख रहा हूँ, स्क्रीन का कलर मैं थोड़ा चेंज कर दे रहा हूँ और प्ले करके देख रहा हूँ जस्ट रेगुलरली क्या है। इसमें मुझे ना एक चीज़ और ऐड करना है। अभी ये तो हो रहा है, साथ में है ना उसके सब लोग फायर तो डाल देते हैं, पर फायर तो हो गया। मैं एक्सपेक्ट मतलब ये हम लोग ने ऑलरेडी डिस्कस किया कि टू डी है ये, आपको परफेक्ट थ्री डी यहाँ पे मिलना थोड़ा डिफिकल्ट है, मतलब हंड्रेड परसेंट थ्री डी नहीं हो सकता है। हम लोग को एकदम रियलिस्टिक चाहिए तो हम लोग को यहाँ पे जाना पड़ेगा फ्लूइड्स के अंदर। लेकिन यहाँ पे थोड़ा मैं और एक चेंजेस करूँगा इसके अंदर। यहाँ पे मैं एक्स्ट्रा इसके अंदर इनकंडेंसेस ग्लो ऐड कर सकता हूँ।
जैसे कि सपोज़ मैंने थोड़ा उसमें और ऐसा रेड कलर, थोड़ा सा और ऑरेंज, ये सब ऐड करके यहाँ पे मैं इसको एज के हिसाब से चेंज कर सकता हूँ। यहाँ पे उसमें और लाइफ ऐड हो जाएगा, दिख रहा है, थोड़ा उसमें और जान आ गई है, थोड़ा ग्लो हो गया है यहाँ पे। इसको अगर मैं इनिशियल ऐसा ले लूँ तो दिख रहा है ऐसा, तो ये हम लोग ऐड करके चेक कर सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा मैं इसको और डार्क कर लेता हूँ, इनका डांसेस थोड़ा हैवी है, और यहाँ पे मुझे थोड़ा सा रेड एक्स्ट्रा और ऐड करना है, ऐसे थोड़ा सा लगना चाहिए कुछ तो है फायर। और अगर जस्ट मैं अभी इसको प्ले करके चेक करूँ, क्लियर, तो वो थोड़ा आप लोगों को एडजस्ट करना पड़ेगा कैसे करना है। इसके बाद में मुझे मेन एलिमेंट जो है दूसरा कि एक लाइट का एलिमेंट वो ऐड करके देखना है। तो सिंपल यहाँ पे मेरा I think Arnold के अंदर हम लोगों को एक लाइट सिस्टम में जैसे एक नॉर्मल मैं पॉइंट लाइट भी ले सकता हूँ, क्रिएट में जाके नॉर्मल जस्ट एक लाइट में रेगुलर मेरा पॉइंट लाइट, तो वो एक पर्टिकुलर एरिया को ही खाली वो इल्यूमिनेट करेगा। मैं जस्ट एक नॉर्मल पॉइंट लाइट ले रहा हूँ और पॉइंट लाइट का इम्पैक्ट चेंज चेक करने के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, सिक्स टेक्सचर के लिए, सेवन लाइट के लिए, समझा। तो मेरा आजू बाजू का जो डेप्थ का एरिया ना यहाँ पे प्रॉपर खाली इतना ही एरिया मेरा दिख रहा है। अभी इसका जो कलर है, लाइट का जो कलर है यहाँ पे, जो भी कलर चाहिए, थोड़ा ऑरेंजेस, तो मैंने ऑरेंजेस ले लिया है, थोड़ा देखने में थोड़ा और ड्रामेटिक लगेगा। ये आप लोगों को करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अभी क्या हो रहा है कि लाइट का जो सोर्स है ना, लाइट का सोर्स क्या है पता है आप लोगों को? अभी लाइट किसके वजह से हो रहा है यहाँ पे? इन जनरल अगर हम लोग ने अभी फायर लगा तो फायर, फायर की वजह से लाइट इल्यूमिनेट हो रहा है, तो वो लाइट फ्लिकर होना चाहिए, राइट? तो वो फ्लिकरिंग इफेक्ट रेडी करना है मुझे। ये इंटेंसिटी ना ऐसे एनिमेट होना चाहिए, ऐसे कंटिन्यू, तो और मज़ा आएगा। इसको बैठ के एनिमेट करना पड़ेगा। उसकी जगह पे मैं सोच रहा हूँ कि कुछ एक्सप्रेशन डाल देता हूँ। तो मैं इंटेंसिटी पर राइट क्लिक कर रहा हूँ, क्रिएट न्यू एक्सप्रेशन, और यहाँ पे इसका ऑलरेडी सब प्रॉपर्टीज़ है, point light, shape one, intensity. इसको मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ, मिडल माउस करके नीचे ड्रैग कर रहा हूँ, और is equal to rend करके एक ऑप्शन होता है, और यहाँ पे मैं रैंडम वैल्यू दे सकता हूँ। इसमें मैं चाहता हूँ कि अराउंड थोड़ा और हैवी डेंस हो जाए, टू और पॉइंट फाइव के बीच में, ज़ीरो पॉइंट फाइव के बीच में रहे वो, और मैं इसको सेमी कॉलम देके क्रिएट करने की कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है, तो एकदम हैवीली इंटेंसिफाई होगा, फिर वापस से डिक्रीज होगा। लेकिन टू यहाँ पे मुझे लग रहा है कि मेरा वो एज मुझे नहीं दिखना चाहिए, एज दिख रहा है, तो मैं इसको वन ही रख रहा हूँ, यहाँ पे एडिट कर रहा हूँ। ओके, और इसको मैं थोड़ा और एंड तक लेके जा रहा हूँ, पॉइंट टू तक लेके जा रहा हूँ और वापस से एडिट कर रहा हूँ, थोड़ा और डिक्रीज होना चाहिए चाहिए। और मैं इसे अभी जस्ट मैं प्ले करके चेक करता हूँ क्या होगा, बताऊँ। ये देखो, क्लियर अभी लग रहा है आपको कि कुछ, तो जब भी आप लोग फायर इफेक्ट रेडी करो ना, तो मेक श्योर कि आप लोग लाइट पे भी काम करो। मैंने देखा है बहुत सारे स्टूडेंट्स ने शोरील बनाया डायनामिक्स का, उसमें उन लोग लाइटिंग पे वर्क नहीं किया है। तो आप लोग प्लीज़ भौमिक सर का है ना हेल्प लो।
सर ये वाला रिपीट कर दीजिए।
हाँ मैं रिपीट कर रहा हूँ, लेकिन मैं इसमें बोल रहा हूँ कि आप लोग जब भी कुछ ऐसा कर रहे हो ना, तो भौमिक सर का ना हेल्प लेके ना लाइटिंग सिचुएशन के ऊपर भी डिस्कस करो कि इसमें लाइटिंग कैसा होना चाहिए। तो जब भी फायर इफेक्ट हो रहा है ना, तो लाइटिंग कैसा होना चाहिए, फ्लिकर होना चाहिए, राइट? लाइट की इंटेंसिटी कम ज़्यादा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए कंटिन्यूसली। तो वो मैं बार बार देखो, यहाँ पे अगर देखोगे ना, यहाँ पे दिख रहा है पॉइंट थ्री फाइव, मैं अभी नेक्स्ट फ्रेम पे जा रहा हूँ, दिख रहा है फाइव हो गया, फिर नेक्स्ट फ्रेम पे जा रहा हूँ वापस से थ्री हो गया, वापस से नाइन हो गया, वापस से टू हो गया। ये क्यों हुआ? क्योंकि मुझे एक्चुअली मुझे है ना ये हर फ्रेम पे बैठ के नहीं करना था, उतना टाइम नहीं है और कितना फ्रेम का रहेगा मुझे नहीं पता। तो इसके लिए मैंने क्या किया कि मैंने इंटेंसिटी के ऊपर राइट क्लिक करके मैंने बोला क्रिएट न्यू एक्सप्रेशन। अब यहाँ पे एडिट दिखा रहा है, उसके अंदर जाके मैंने क्या किया, ये जो प्रॉपर्टी था ना इसको सिलेक्ट करके यहाँ पे पेस्ट किया और इसके अंदर जाके यहाँ पे मैंने ना is equal to और ये कर दिया इतना वन और पॉइंट टू के बीच में वो रैंडम वैल्यू आ जाए। क्लियर है सबको अभी अभी?
Yes sir.
Okay, तो इतना आप लोगों को ये बेसिकली ये दो असाइनमेंट आप लोगों के चाहिए मुझे नेक्स्ट सेशन के पहले। ट्राई करो कि आज कल मैं आप लोग वो सबमिट करके दिखाओ। तो ये मैं कंटिन्यूसली मैं आप लोग का चेक करते रहता हूँ गूगल मतलब ये जो शीट है, तो जैसे आपका अपडेट होते जाएगा आप लोग अपडेट करो उसको, और वहाँ पे मैं कमेंट कर करूँगा और उसमें हम लोग फिर नेक्स्ट सेशन में उसमें हम लोग जो भी चेंजेस रहेगा कर, मतलब कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इसको क्लोज़ कर रहा हूँ और जो एमिटर है अगर सपोज़ मैं उसको हाइड करूँ और अगर मैं अभी प्ले करूँ, प्लस न्यूक्लियस को भी मैं हाइड कर रहा हूँ, कंट्रोल एच, ठीक है, और जस्ट प्ले कर रहा हूँ। और कोई फील्ड है, एयर फील्ड, टर्बुलेंस फील्ड को भी हाइड कर रहा हूँ। तो सिर्फ मैंने हाइड किया है। मेरा पॉइंट लाइट को अगर मैं हाइड करता हूँ तो पूरा इम्पैक्ट ख़त्म हो जा रहा है, मैं उसको हाइड नहीं कर सकता हूँ, उसको मैं विजिबिलिटी ऑन कर रहा हूँ, अदरवाइज़ पूरा लाइट he of हो जा रहा है। यहाँ से शो में जाके यहाँ पे मैं इसको बोल सकता हूँ कि यहाँ से लाइट ऑफ कर दो, तो एटलीस्ट लाइट ऑफ हो जाएगा, लेकिन लाइट का इम्पैक्ट ऑफ नहीं होगा।
ठीक है, तो अभी मैं जस्ट प्ले करके चेक कर रहा हूँ। मैं इसका एक प्ले ब्लास्ट निकाल लूँ, ये ऐसा मैं कैमरा को पहले थोड़ा एनिमेट कर लेता हूँ। तो जस्ट यहाँ पे मैं सेट की कर रहा हूँ, कैमरे के अंदर आके एस प्रेस किया मैंने, 120 फ्रेम में आके थोड़ा सा इसको रोटेट कर रहा हूँ, यहाँ पे ऐसे सेट की कर रहा हूँ और जस्ट पहले चेक कर रहा हूँ प्ले ब्लास्ट निकालने के पहले कि क्या हो रहा है। एक्चुअली समझ में नहीं आ रहा है, मैंने जो कैमरे को इतना थोड़ा सा मुझे कुछ नहीं, ठीक है, I think rotate हो रहा है बट इतना सफिशिएंट है। मैं इसे प्ले ब्लास्ट करने के पहले क्या करूँगा, जस्ट व्यू पोर्ट 2.0 के अंदर जाके सिर्फ मल्टी सैम्पलिंग ऑन कर रहा हूँ। यहाँ पे मुझे अभी हार्डवेयर फॉग की ज़रूरत फ़िलहाल नहीं है, लेकिन अगर मेरा डेप्थ अच्छा है तो मैं यहाँ पे रख सकता हूँ, बट मुझे अभी फ़िलहाल डेप्थ की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे सिर्फ एक ही ऑप्शन ऑन कर रहा हूँ और यहाँ पे बाकी सब चीज़ें ऑफ हैं। प्ले ब्लास्ट के अंदर जा रहा हूँ और, um, सेव कर रहा हूँ फाइल को। यहाँ पे मैंने एक अपना my computer self tute F X demo करके बनाया है फायर, और, um, जस्ट इसमें प्ले ब्लास्ट कर रहा हूँ सिंपल। सेटिंग सब पहले जैसी सब रहेंगी, फुल एच डी आपको ऑन करना है। यहाँ पे जस्ट मैंने देखो रेगुलर प्ले ब्लास्ट किया हुआ है इसको फुल एच डी का, जस्ट मेक श्योर कि वो फुल एच डी ही है। तो एक बार मैं वापस से चेक कर लेता हूँ। प्ले ब्लास्ट के अंदर फॉर्म रेंडर सेटिंग्स है और, um, रेंडर सेटिंग्स के अंदर यहाँ पे मेरा, हाँ एक्चुअली इसके लिए क्वालिटी इतना डाउनग्रेड हो गया है, थोड़ा मज़ा नहीं आ रहा है। 1080 चाहिए मुझे और यहाँ पे ये मेरा 300 का क्वालिटी का चाहिए। मैं इसे एक बार वापस से मैं प्ले ब्लास्ट कर रहा हूँ, चलेगा, रीराइट हो जाएगा। थोड़ा हाई क्वालिटी का कर रहा हूँ मैं। क्लियर?